हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? SSC CGL 2019 का फाइनल रिजल्ट आया है आज। इन सब के डिस्कशन से पहले मैं आपको एक कहानी सुनाता हूँ। आप सोच रहे होंगे मैं कहानी क्यों सुना रहा हूँ, रिजल्ट तो सीजीएल का है, लेकिन फिर भी आप सुन लो। एक किसान था, उसका बेटा था, दोनों गांव में अपना गुजारा करते थे। बहुत ही गरीब परिवार था। बेटे को वो गरीबी देख के उसे रहा नहीं गया। उसकी पढ़ाई जैसी पूरी हुई, उसने सोचा कि मुझे कोई अच्छी जॉब करनी चाहिए। वो शहर चला गया और शहर में उसने एक इंटरव्यू दिया। इंटरव्यू में उसने बहुत अच्छा किया, बहुत मेहनती बच्चा था, आपकी तरह बहुत मेहनत करी थी उसने, और उसने सारे राउंड जितने भी इंटरव्यू के थे वो पूरे अच्छे से क्लियर कर लिए और उसका फाइनल सिलेक्शन हो गया। एचआर ने उसे बुलाया, ऑफर लेटर थमाते हुए ये बोला, आप कल से ऑफिस ज्वाइन कर सकते हैं, बस आप एक कंडीशन है, आपको बाइक होनी चाहिए आपके पास, मोटरसाइकिल आपके पास होनी चाहिए, आप मोटरसाइकिल लेके कल ऑफिस आ जाना। लेकिन मन में सोचा कि मेरे पास मोटरसाइकिल तो नहीं है, तो मैं क्या करूं, पैसे तो है नहीं, बहुत गरीब परिवार से हूँ, बिल्कुल भी मैं जो पैसे लेके आया हूँ उससे मेरा पाँच छः दिन का खाने का गुजारा चल सकता है ज़्यादा से ज़्यादा, मोटरसाइकिल ख़रीदना तो एक बहुत बड़ी बात हो जाएगी। वो आया, ऑफर लेटर वो लेके आ गया। वो रास्ते में आते आते सोच रहा था कुछ ना कुछ प्लानिंग, सब्जी मंडी में गया, तीन चार दिन की सब्जी एक साथ खरीद ली उसने पैसे से, और रास्ते में रास्ते में चलते हुए आ रहा था अपनी सब्जी को ढोते हुए, जैसे हम जनरली सब्जी वालों को देखते हैं ढोते हुए जैसे चलते हैं। तो जब वो रास्ते से अपने किराए के मकान पे वापस जा रहा था तो रास्ते में किसी ने उसे टोका कि भाई सब्जी किस रेट में दे रहे हो, क्योंकि वो ऊपर अपने सब्जी डोके लेके जा रहा था। तब उसे एकदम से बिजनेस आइडिया क्लिक किया कि इस मार्केट में शायद डोर टू डोर सब्जी बेचने वाले नहीं है। तो जितनी भी सब्जी खरीद के लाया उसे उस मार्केट में, उस कॉलोनी में बेच के चला गया और उससे थोड़ा सा प्रॉफिट हुआ, अच्छा वाला प्रॉफिट हुआ। तो नेक्स्ट डे गया, फिर से जितने पैसे आए थोड़े अपने खर्चे के हटा के फिर से सब्जी खरीद के लाया और फिर से बेचने लगा। और ऐसे करते करते उसने एक पूरा फूड चेन, सब्जी चेन का बड़ा मार्केट ओपन कर लिया। एक रियल स्टोरी है ये। बहुत अरबपति आदमी वो बन गया। काफ़ी साल बाद उसके घर पे उसका एक दोस्त आया। वो दोस्त गैरेज देख रहा था, उसका गैराज जो होता है जहाँ पे बाइक कार खड़ी होती है, तो उसमें काफ़ी सारी कारें खड़ी थी उसके, मतलब बहुत अच्छी अच्छी लग्जरी कारें उसके वहाँ पे खड़ी थी। तब उस दोस्त ने पूछा कि इतना आलीशान तुम्हारे पास कार का कलेक्शन है, तो मुझे बाइक का कलेक्शन भी देखना है। तो दोस्त ने कहा कि मेरे पास एक भी बाइक नहीं है। तो दोस्त ने पूछा भाई ऐसा क्यों, आपके पास बाइक क्यों नहीं है? तो उसने बोला अगर मेरे पास एक भी बाइक होती तो आज इतनी कारें मेरे पास खड़ी नहीं होती। ये स्टोरी मैं इसलिए सुना रहा हूँ, आज रिजल्ट आया है, तो इस कहानी को अगर आप रिजल्ट से जोड़ के देखोगे तो आपका आज किस चीज़ पे सिलेक्शन नहीं हुआ, हो सकता है आने वाले समय में किसी बड़ी पोस्ट पे आपका सिलेक्शन होना तय है। हो सकता है आपका आज चौबीस सौ ग्रेड पे पे होना था लेकिन दस पाँच नंबर से रह गए, और हो सकता है इसी वजह से आप नेक्स्ट एग्जाम में बहुत अच्छी तैयारी करके बैठने वाले हो और अड़तालीस सौ या छियालीस सौ ग्रेड पे के आप जॉब ले जाओगे।
तो ये सिचुएशन से आपको बिल्कुल भी डिमोटिवेट नहीं होना है। किसी वजह से, किसी भी कारण से, कारण एक बैड नॉर्मलाइजेशन हो सकता है, कारण आपका खुद की मेहनत हो सकती है, कारण आपके एग्ज़ाम के दिन पे किसी कारणवश आपका एग्ज़ाम ख़राब हो गया वो हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। मतलब hundreds of excuses you can have, but there is something good in that कि क्या पता आपको कुछ अच्छा रखा हो आपके लिए जिसकी वजह से यहाँ पे सिलेक्शन रुक गया हो। ऐसा होता है लाइफ में, कभी-कभी कुछ चीज़ें हमारे साथ घटित होती है, उस दिन हमें बहुत बुरा लगता है, ऐसे एकदम मतलब ऐसा होता है कि दुनिया उजड़ गई ऐसा वाला लगता है, लेकिन कुछ दिनों बाद उस चीज़ का हमें अच्छा रिजल्ट मिलता है कि उस दिन ऐसा हुआ तो आज इतना अच्छा हुआ। मतलब ऐसा कहा जाता है कि जो भी हुआ है अच्छे के लिए हुआ है। वैसे ही उन बच्चों का जिनका आज सिलेक्शन नहीं हुआ है, इस स्टोरी से कुछ प्रेरणा लेके आपको आगे की तैयारी में अपने जितने भी ट्वीक हो सकते हैं, जितने भी चेंजेस हो सकते हैं, तुम्हें लगता है कि तुम्हारा सिलेक्शन इस वजह से रुका है, वो सब चेंजेस करके अपनी प्रिपरेशन को फिर से करो। अभी रिसेंट मौका है आपके पास 2021 में, उस एग्ज़ाम को फिर से फुल प्लेस तैयारी के साथ आप दो, एक अच्छा गोल्डन चांस है जिसकी वजह से आपका 2019 में सिलेक्शन नहीं हुआ, उन कमियों को इम्प्रूव करो, उनको दोहराने का, अगर सेम टू सेम मिस्टेक आप दोबारा करो तो आपकी प्रिपरेशन नहीं कर रहे हो, आप आप अपने आप के साथ एक मजाक कर रहे हो। जो भी मिस्टेक्स आपने करी थी उनको दोहराना नहीं है बिल्कुल भी, कुछ इम्प्रूवमेंट्स आप कर सकते हो, वो आपने डेफिनेटली किए भी होंगे इतने दिन में। जो मिस्टेक्स आप अवॉइड कर सकते हो वो मिस्टेक यहाँ पे रिपीट नहीं करनी है और बहुत अच्छे से एग्जाम देना है। अब उन बच्चों की बात करते हैं जिनका सिलेक्शन हो चुका है। देखो लगभग 8000 बच्चों को जॉब दी है एसएससी ने 2019 के रिजल्ट से। आप सबको, मैं ये नहीं कहता कि सबके 8000 के 8000 बच्चों को मनपसंद जॉब मिल गई होगी, नहीं मिली होगी, लेकिन उन बच्चों के साथ मेरी एक रिक्वेस्ट है जिनको मनपसंद जॉब मिल चुकी है, जिनको मनपसंद जॉब मिल चुकी है और उनकी तैयारी भी अच्छी हुई है। इनफैक्ट अब आगे वाले एग्जाम में भी आप बैठोगे तो आपकी अच्छी तैयारी है, आप आराम से सिलेक्शन ले जाओगे, फिर से एक बहुत अच्छी पोस्ट आप एसएससी में सिलेक्शन लेके चले जाओगे। लेकिन एसएससी का कोर्ट केस की वजह से एग्जाम रिजल्ट डिले हुआ है, फिर भी ढाई साल के लगभग टाइम फ्रेम में इसका रिजल्ट आ गया। बहुत अच्छा काम किया है यहाँ पर, बहुत जल्दी रिजल्ट दे दिया। अगर कोर्ट केस नहीं होता तो लगभग दो साल में रिजल्ट आ जाता। कोर्ट केस डिले था, आपको अनसर्टेनिटी थी कि 2019 में क्या होने वाला है आपको नहीं पता था, इसलिए आपने सही तैयारी कंटिन्यू रखी होगी और 2021 में भी आप अगर अच्छा मतलब बैठोगे एग्जाम में तो अच्छा करोगे। लेकिन अगर आपको 2019 में अच्छी जॉब मिल चुकी है, आपकी मनपसंद जॉब मिल चुकी है, तो कृपया करके आप 2019 का एग्ज़ाम स्किप करें। ये मेरी एक जेन्युइन रिक्वेस्ट है आपके साथ, क्योंकि काफ़ी बच्चे सफ़र कर रहे हैं स्पेशली एसएससी की प्रिपरेशन में, तो आप थोड़ा सा ये मेहरबानी करके अपनी एग्ज़ाम को अटेम्प्ट ना करें। अब इसके अलावा कुछ बिगनर्स के डाउट होंगे। देखो मिनिमम कट ऑफ गई है 628, which is like quite high. तो जो भी बिगनर बच्चे हैं एसएससी में ज़्यादा कुछ समझते नहीं है, वो ये चीज़ समझ के चले, बहुत ही बेसिक चीज़ समझ के चले कि लगभग अस्सी से सौ नंबर ये कट ऑफ इन्फ्लेटेड है। इन्फ्लेटेड का मतलब लगभग पाँच सौ अट्ठाईस के आसपास ये कट ऑफ मान के चले। जितनी भी कट ऑफ गई है सौ नंबर इसमें से माइनस कर लो। आपको बड़ा आइडिया दे रहा हूँ, एग्जैक्ट नंबर नहीं बता रहा हूँ मैं कि एग्जैक्ट सौ ही माइनस करो तभी इतना कट ऑफ जाने वाला है। लगभग नॉर्मलाइजेशन की वजह से ओवरऑल इतने मार्क्स बढ़े हैं बच्चों के, अस्सी से सौ नंबर बढ़े हैं। प्रीलिम्स में लो, मेंस में लो, दोनों के क्लब करके आप लो तो लगभग जो जनरल कट ऑफ बिना नॉर्मलाइजेशन के रो मार्क्स में जो कट ऑफ जानी चाहिए पाँच सौ अट्ठाईस, पाँच सौ तीस के आसपास कट ऑफ जाएगी, जिस पे आपका सिलेक्शन होगा। तो ये छः सौ अट्ठाईस नंबर देख के आपको घबराना नहीं है कि चौबीस सौ ग्रेड पे जो मिनिमम पोस्ट होती है S S C C G L के थ्रू, वो भी छः सौ अट्ठाईस नंबर पे मिली है। और शायद जो एम ई जिसकी हाईएस्ट कट ऑफ जाती है मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स, उसके तो छः सौ छियासी के आसपास कट ऑफ गई है। तो that is very very high, out of seven hundred छः सौ छियासी किसी ये कट ऑफ जाएगी तो कोई भी बच्चा उसे देख के मतलब एम करना ही छोड़ देगा, क्योंकि चौदह नंबर सात सौ में से तो कहीं पे भी कर सकते हैं। ये दो तीन चीज़ें मैंने इसमें बताई जिनका सिलेक्शन नहीं हुआ। Have faith, keep working, keep working hard, next attempt को बहुत अच्छे से देना। Whatever mistakes you did, जो तुम्हारी गलती से हुई या कमीशन की गलती से हुई और या किसी और वजह से अनअवॉइडेबल सर्कमस्टांसेस की वजह से हुई, do not repeat, do not try to repeat them, और अच्छे से एग्जाम दे के आओ। जिनका हो चुका है, कृपया करके अगर आपको आपके मनपसंद की जॉब मिल चुकी है तो आगे के एग्ज़ाम एसएससी पर्टिकुलरली आप ना दें, आगे तैयारी करें, बहुत अच्छे अच्छे एग्ज़ाम्स इसके अलावा भी होते हैं। और जो बिगिनर्स है वो इस कट ऑफ को देख के बिल्कुल ना घबराए, नॉर्मलाइज कट ऑफ है, इतनी कट ऑफ हाई नहीं जाती है। इसके अलावा if you are preparing for SSC और बैंक एग्जाम, अनअकैडमी पे एक अल्ट्रा कॉम्पैक्ट आने वाला है, that is on twenty twenty fourth of April. आप इसे ज्वाइन कर सकते हैं, एनरोल कर सकते हैं। बहुत कुछ है इसमें, ऑल इंडिया टेस्ट है, scholarship test kind of test है इसमें। आप एनरोल करो, मेरा कूपन कोड यूज़ करो मिस्टर टू टेन, इसमें टेस्ट दो, आप अपने आप को इस टेस्ट में बहुत अच्छे से डेडिकेशन के साथ आप दो। इसमें बहुत सारे प्राइजेस आपको मिलने वाले हैं, इंक्लूडिंग कैश प्राइज, अमेजन के वाउचर्स और उसके अलावा कुछ गुडीज़ है, और प्लस आपको स्कॉलरशिप भी इसमें मिलने वाली है। तो आप एनरोल कर सकते हैं। एनरोल करते टाइम आप मेरा coupon code mister two ten use कर सकते हैं, जिसमें आपको फ्री ऑफ कॉस्ट एंट्री मिलेगी। इसके अलावा अनअकैडमी पे इंडिया के टॉप एजुकेटर्स आपको सिलेबस ओरिएंटेड तैयारी करा रहे हैं, वहाँ पे भी आप ज्वाइन कर सकते हैं और उनका सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। सब्सक्रिप्शन लेते टाइम भी आप मेरा coupon code mister two ten use कर सकते हैं। This is all in this video guys, thank you, thanks for watching.